हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे MMTC पे। MMTC जो कि ऊपर के लेवल से नीचे करेक्ट होता हुआ नजर आ रहा है, तो कहां पर ये सपोर्ट ले सकता है और किस टाइप के ये ट्रेंड लाइन्स हैं उसके ऊपर हम बात करेंगे। सबसे पहले देखिए वीकली चार्ट के ऊपर 44 की आरएसआई है जो कि वीक नजर आती है, और अगर वीकली चार्ट के ऊपर बात करें तो 50 के आसपास की है, वो भी वीक नजर आती है। बट मंथली के ऊपर देखिए 56 के आसपास की है जो कि मीडियम टर्म के लिए ठीक है, बट ये हो, हो सकता है आने वाले टाइम में थोड़ी सी इंप्रूव होती हुई नजर आए। तो डेली चार्ट के ऊपर देखिए आपको पूरा का पूरा चार्ट स्ट्रक्चर इस टाइप से दिखाई देगा। तो यहाँ पर देखिए जब स्टॉक इसके ऊपर बना हुआ था तो एक अच्छा इसने सपोर्ट ले रखा था इसी लाइन के ऊपर, और जैसे ही इसने इसको ब्रेकआउट किया तो यहाँ पर सपोर्ट लेता हुआ नजर आया। अगेन स्टॉक जो यहाँ पर सपोर्ट ले रहा था अब ये अच्छा खासा रेजिस्टेंस बनता हुआ नजर आया, और जैसे ही इस रेजिस्टेंस को यहाँ पर इसने ब्रेक किया तो स्टॉक जो है काफ़ी ऊपर जाता हुआ नजर आया। अगेन देखिए स्टॉक ऊपर से नीचे आया तो इसी ट्रेंड लाइन के ऊपर फिर से सपोर्ट लिया, अगेन सपोर्ट लिया, तो काफ़ी बार इस लाइन के ऊपर सपोर्ट लिया है। अगेन जो है स्टॉक जो है ऊपर से जो नीचे आ रहा है इसी ट्रेंड लाइन के ऊपर ये सपोर्ट लेता हुआ माना जा रहा है कि इसके ऊपर ही सपोर्ट लेता हुआ नजर आएगा, और फिर यहाँ से फिर अगेन जो है बाउंस बैक कर सकता है इस लेवल के लिए। तो 65 के आसपास जो स्टॉक है जब, जब इस ट्रेंड लाइन को ये ब्रेक करता है, ऊपर की जो ट्रेंड लाइन है इसको ब्रेक करता है, तब जो है स्टॉक 65 के आसपास जाता हुआ नजर आता है। ये जो है एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग जो है रेजिस्टेंस जोन है 64 65 का। दो तीन बार यहाँ से स्टॉक जो है रिजेक्ट हो चुका है और नीचे के लेवल पर जो है सपोर्ट लेता है। तो यहाँ पर आप देखिए इस लेवल के ऊपर आपको बिल्कुल नज़र बना के रखनी है। अगर इस लेवल को ये ब्रेक करता है जो कि 44 के आसपास, 45 के आसपास का लेवल है, अगर इसको ब्रेक करके ये स्टॉक नीचे की तरफ निकलता है तो स्टॉक जो है काफ़ी वीक हो सकता है, जो इसे फोर्टी फोर, फोर्टी, फोर्टी टू के लेवल तक भी आ सकता है अगर इस लेवल को ब्रेक करता है। और अगर इस लेवल को जैसे पहले इसने मेंटेन किया है और इसको अभी आगे भी मेंटेन करके रखता है या कंसोलिडेट होता है तो स्टॉक जो है अगेन आपको 55 तक के लेवल दिखाता हुआ नजर आएगा। और जैसे ही इस लेवल लाइन को ये ब्रेक करता है तो अगेन 65 तक के लेवल दिखा सकता है। 65 को क्रॉस करेगा या नहीं करेगा वो आने वाले टाइम में हम रिव्यू करेंगे। बट सबसे पहले आपको देखना है कि जो नीचे का लेवल है, क्योंकि ये स्टॉक ऊपर से नीचे आ रहा है तो नीचे के लेवल को मेंटेन करता है या नहीं करता है, 45 के आसपास का लेवल मेंटेन होता है या नहीं होता। अगर उसको ब्रेक करता है तो 42 और 40 के लेवल भी दिखा सकता है। बट ऊपर के लेवल के लिए 50 को क्रॉस करना इसके लिए काफ़ी ज़रूरी है। जैसे हमने यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन लगा रखी है और <clears throat> इसको अगर क्रॉस करके ऊपर की तरफ निकलता है तो इस लाइन तक ये पहुँचता हुआ नजर आएगा। इस लाइन को ब्रेक करने के बाद इस लाइन तक पहुँचता हुआ नजर आ सकता है। तो ये जो लेवल्स मैंने आपको बताए, बिल्कुल आप अगर इसके अंदर ट्रेडिंग कर रहे हैं या कुछ इन्वेस्टमेंट का नजरिया बना रखा है तो इन लेवल्स को बिल्कुल नोट करके रखिए। नीचे का लेवल 45 है सबसे पहले, अगर ब्रेक करता है किसी भी कंडीशन में, इसके चांसेस अभी कम लग रहे हैं, अगर ये स्टैंड लाइन को रिस्पेक्ट करता है तो अगर ब्रेक करता है तो 42 और 40 के लेवल दिखा सकता है। ऊपर के लेवल 50 को निकालना काफ़ी ज़रूरी है, then ये इस स्टैंड लाइन तक पहुँचता हुआ नजर आएगा। और अगर इसको भी निकाल देता है तो 65 के लेवल दिखाता हुआ नजर आ सकता है। तो इन लेवल्स के ऊपर नज़र रखिए और रिस्क रिवार्ड रेशियो इसके अंदर अच्छा बन रहा है अगर ये इसको मेंटेन करता है तो। स्टॉप लॉस लगा के ही ट्रेडिंग कीजिए, विदाउट स्टॉप लॉस ट्रेडिंग मत कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।